हेलो दोस्तों, नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका माई e Classes में। दोस्तों मैं आज आपको micrometer को रीड करना सिखाऊंगा, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आज आप परफेक्ट तरीके से micrometer को रीड करना सीख जाएंगे और आज आपके सारे डाउट्स micrometer से संबंधित क्लियर हो जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए, तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगी। ये देखिए, इसको हम बोलते हैं micrometer या फिर screw gauge, ठीक है। अब इसके बारे में मैं आपको पहले थोड़ी सी बेसिक जानकारी दे देता हूँ। ये देखिए, ये लिखा है इस पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन एम एम, यानी कि ये इससे छोटा नहीं नाप सकता है। और यहाँ लिखा है ज़ीरो से लेके ट्वेंटी फाइव, यानी कि ये ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा भी बड़ा नहीं नाप सकता है, ठीक है। और zero point zero one M M इसका लिस्ट काउंट भी होता है। अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए। आप देखेंगे यहाँ पे आपको काफ़ी सारे नंबर्स चमक रहे हैं। देखिए जैसे जीरो, पाँच, दस, पंद्रह, बीस और आगे जाएंगे तो पच्चीस भी आपको मिलेगा। ये देखिए पच्चीस, पच्चीस के बाद आपको कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है, ठीक, यानी कि ये पच्चीस एम एम तक का है तो पच्चीस एम एम ही मिलेगा। अब देखेंगे इस पर काफ़ी सारे नंबर्स लिखे हुए हैं। तो जैसे मैंने बताया कि ये पच्चीस एम एम तक के रीडिंग को रीड कर सकता है। तो ऊपर वाली जो लाइन है वो एक एम एम की है हमारी। जैसे ये जीरो से लेके एक लाइन एक एम एम की होगी, दो लाइन दो एम एम की होगी, तीन तीन एम एम की होंगी और चार लाइन चार एम एम की, पाँच लाइन पाँच एम एम की होगी। जिस जो कि इसमें जिस प्रकार से इसमें नंबर भी लिखे हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे आएगी दस एम एम, यहाँ पंद्रह, यहाँ बीस, यहाँ पच्चीस एम एम, ठीक है। यानी कि स्लीव पे जो ऊपर वाली लाइनें हैं वो हमारी एक एम एम की। अब ऊपर वाली लाइनें कौन सी हैं, ये देखिए, ये सेंटर लाइन आप देख रहे हैं, इसमें जो सीधी लाइन खिंची हुई है, ठीक है, जो सीधी लाइन इसमें आपको चमक रही होगी, थोड़ी डार्क भी है ये लाइन देखेंगे तो, ठीक है, थोड़ी हल्की मोटी लाइन। ये जो सेंटर लाइन है इसका बहुत ज़्यादा महत्व है इस micrometer के अंदर, ठीक है। अब इससे ऊपर वाली लाइनें जो है वो है हमारी एक एम एम की, और सेंटर लाइन से जो नीचे वाली लाइन है वो है हमारी आधे एम एम की। आधे एम एम की कैसे है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये जीरो से लेके यहाँ एक एम एम होता है, ठीक है। अब आप देखेंगे कि ये जो लाइन है हमारी वो इसके बीच में है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको शायद दिख भी जाएगा। ये देखिए ये लाइन हमारी इसके बीच में आएगी, ठीक है। अभी मैं आपको दिखा भी दूंगा जब इसको अंदर करूँगा, ठीक है। तो यानी कि स्लीव पे जो ऊपर वाली लाइन है वो एक एम एम की है और जो स्लीव पे नीचे वाली लाइनें हैं वो है हमारी आधे एम एम की। और जो ये हमारी सेंटर लाइन है, जो मेन लाइन है, इसके बिना इस micrometer में कुछ होगा भी नहीं। तो इसको लिखने का तरीका पहले आप जान लीजिए कि इसको लिखते किस प्रकार से हैं। जैसे कि हमारा ऊपर वाली जो लाइनें हैं इसको हम लिखने का तरीका हमारा होता है, या तो हम सीधा इसे एक लिख सकते हैं एक एम एम, जैसे कि जैसे मैं लिख दूँ एक एम एम, ठीक है। पर इसको हमें हम रीड करना है तो इसको हम लिखेंगे one point zero zero mm। इसको हम इस प्रकार से लिखेंगे जब हम कोई भी चीज़ को रीड करेंगे किसी भी जॉब को, ठीक है। मैंने आपसे बताया कि नीचे वाली लाइन है हमारी आधे एम एम की है, तो आधे एम एम को किस प्रकार से लिखते हैं, आधे एम एम को हम लिखेंगे zero point five zero M M, ठीक है, इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक। ये आपके, ये आपको स्लीव के बारे में दोनों डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। पहले स्लीव पे हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। स्लीव के बारे में आपको पता लग गया। आप देखेंगे थिम्बल, ये जो घूम रहा है इसको हम बोलते हैं थिम्बल। थिम्बल पे भी कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं, इनके बारे में पहले जान लेते हैं। ये देखिए, यहाँ देखेंगे आप, आपको जीरो चमक रही होगी, देख रहे हैं ना, ये जीरो। उसके बाद आपको पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस और ये हमारे यहाँ पर आएगा तो पूरा पचास हो जाएगा। यानी कि जब ये एक राउंड घूमेगा तो वो हमारा पचास यानी कि zero point five zero M M घूम चुका होगा, ठीक है। तो इस पर जो लाइनें लिखी हुई हैं वो कितने एम एम की हैं तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो इस पर लाइनें लिखी हुई हैं वो है हमारी zero point zero one M M की, जो कि इसका लिस्ट काउंट भी है, ठीक है, zero point zero one M M. और इस पर जो लाइन लिखी हुई है वो भी है zero point zero one M M की, ठीक है। अब यहाँ जाएंगे तो zero point zero one, zero two, zero three, zero four और ज़ीरो फाइव, और वापस यहाँ आएंगे यानी कि zero point four five, four six, four seven, four eight, four nine और ये फाइव ज़ीरो। तो इसको लाइन को लिखने का तरीका क्या होगा, इस पे जो लाइन लिखी है उसको हम लिखेंगे zero point zero one M M, समझ गए। थिम्बल पे जो लाइनें लिखी हुई है वो है हमारी zero point zero one M M, जो कि इसका लिस्ट काउंट भी है। अब आपको ये तीनों नंबर्स के बारे में पता लग गया होगा कि इसको हम किस प्रकार से पढ़ेंगे और किस प्रकार से लिखेंगे। सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी था, ठीक है। अब मैं इसको बंद कर लेता हूँ। देखिए बंद करने का तरीका मैं बता देता हूँ। इसमें दो ग्रिप है, एक ग्रिप ये है और एक ग्रिप ये है। अब ये ज़्यादा खुला हुआ है तो इसको हम यहाँ से हम क्लोज़ करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ से नहीं करेंगे, ठीक है, तो क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होता है और यहाँ से हम इसको जल्दी जल्दी कर लेते हैं। यहाँ से कब करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। इसको हम बंद कर लेते हैं फटाफट। ध्यान से दोस्तों वीडियो को देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। जब ये किसी भी जॉब के पास आ जाएगा तो हमको यहाँ से छोड़ देना है और यहाँ से इसको हम बंद करना है। तो मैं यहाँ से इसको बंद कर बंद करता हूँ, ठीक है। ये देखिए देखिए ये मैंने इसको बंद कर दिया, ये टिक टिक बोल गया। अब हमने इसको यहाँ से बंद कर दिया है। अब हम इसमें क्या चेक करेंगे कि इसमें कोई एरर, कोई त्रुटि तो नहीं है। त्रुटि और एरर चेक करने के लिए क्या करना होगा, ये हमने यहाँ से इसको धीरे धीरे बंद किया था, ठीक है, देखा होगा आपने, यहाँ से इसको मैंने बंद नहीं किया था। आप भी जब इसको एरर चेक करेंगे तो इसको यहाँ से बंद करेंगे, यहाँ से बंद नहीं करेंगे, ठीक है।
तो अब इसको एरर कैसे चेक करेंगे, तो ये देखिए जो मेन लाइन जो मैंने आपको बताया था, ये जो लाइन दिख रही है, ठीक है, ये जो मेन लाइन है यानी कि सेंटर लाइन है, ये इस जीरो की लाइन से एकदम स्ट्रेट लाइन से मैच होनी चाहिए। अगर ये आपकी मैच नहीं होती है, ठीक है, ये लाइन, ये सेंटर लाइन हमारी इससे मैच होती है या इस लाइन से मैच होती है या इस लाइन से मैच होती है, तो यानी कि उसमें उतना ही एम एम का एरर है, ठीक है। तो उस एरर को हम ठीक करेंगे पहले और उसके बाद हम इस जॉब से, इस माइक्रोमीटर से रीडिंग लेंगे। इस माइक्रोमीटर में कोई एरर नहीं है, ठीक है। आप समझ गए इस मेन लाइन का कितना बड़ा यूज़ है, ठीक है ना। ये देखिए अगर मैं इसको यहाँ से बंद करूँगा ना, देखिए दोस्तों झटके से बंद करूँगा तो ये देखिए थोड़ा सा हिल जाएगा, देख रहे हैं ना, ये इस वाली लाइन से मिल गया। तो इसलिए मैंने आपसे बताया कि इसको हम यहाँ से, यहाँ से बंद करेंगे, ठीक है, यहाँ से बंद करेंगे तो आपका एकदम स्ट्रेट देखिए मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें कोई एरर, कोई त्रुटि नहीं है, ये आपको अब समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको दो जॉब को चेक करके दिखाऊंगा। एक ये मेरे पास नट है, ठीक है, इस नट को हम हेड चेक करेंगे कितने एम एम का है, और एक पेपर का ये टुकड़ा है, इसको भी हम चेक करेंगे कि इसका जो थिकनेस है वो कितने एम एम की है, ठीक है। तो हम दोनों, इन दोनों को चेक करेंगे। तो पहले मैं इस नट के हेड को चेक कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसको हम खोल लेते हैं, थोड़ा यहाँ से खोल लेंगे, ठीक है, अभी यहाँ से खोलते हैं, ठीक। अब इसको हम नट को उठाते हैं और यहाँ पे लगाते हैं, ठीक है। अब इसको हम यहाँ से पकड़ लेते हैं, ठीक है, यहाँ से खोलेंगे इसको, तो ये इसमें आ गया। अब इसको हम यहाँ से बंद नहीं करेंगे, ठीक है ना। अगर यहाँ से बंद करेंगे तो आपका जो है फिर उसमें थोड़ा सा रीडिंग में आपका अंतर आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको परफेक्ट रीडिंग चाहिए तो आपको हमेशा यहाँ से इसको रीड करना है, ठीक है। जैसे कि मैं इसे अभी रीड कर रहा हूँ, ठीक है। ये मैंने इसको यहाँ से करा, जब ये टिक टिक बोलेगा तो इसको छोड़ देना है और यहाँ से इसका लॉक लगा देना है, ठीक है। ये मैंने इसका लॉक लगा दिया है, ठीक। अब क्या होगा, ये नट हमारा गिर भी जाएगा तो ये जो फिक्स इसमें रीडिंग हो गई है वो ऊपर नीचे नहीं होगी, ठीक है, वो ऊपर नीचे हमारी नहीं होगी, ठीक है। ये ऐसे टिक टिक बोलेगा, ये ऊपर नीचे हमारी रीडिंग इसमें नहीं होगी, ये हमारा क्या होगा, लॉक हो गया, ठीक है। ये नट हमारा गिर भी जाएगा तो हमारी रीडिंग उसमें उतनी की उतनी ही रहेगी। अब इस रीडिंग को हम चेक कर लेते हैं भाई कितनी रीडिंग हमारी इसमें आई है। तो जैसे कि मैंने आपसे बताया था कि ऊपर वाली लाइन एक एम एम की है, तो सीधा हुआ हम जाते हैं पंद्रह एम एम पे, पंद्रह एम एम हो गया, सोलह एम एम हो गया, सत्रह एम एम हो गया, ये अट्ठारह एम एम हमारा हो गया। अब उन्नीस वाली लाइन हमको नहीं दिख रही है, अगर देखी जाती तो क्या होता, उन्नीस एम एम भी हो जाता, लेकिन हमको क्या है, उन्नीस वाली लाइन हमको नहीं दिख रही, अट्ठारह लाइन हमारे को चमक चुकी है साफ एकदम, ठीक है, यानी कि पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह। तो इसको हम पहले लिख लेते हैं। तो लिखने का तरीका क्या होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया था eighteen point zero zero M M, इसको इस प्रकार से लिख लेते हैं पहले, ठीक है।
नीचे वाली लाइन को आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि नीचे वाली जो लाइन है ये अट्ठारह एम हमारा हो गया और ये हमारा आ गया फाइव ज़ीरो वाली लाइन, यानी कि अट्ठारह के बाद ये लाइन हमको चमक रही है, देख रहे हैं ना आप, अट्ठारह एम एम ये हो गया और उसके बाद ये लाइन भी हमको चमक रही है, ठीक है। तो कितना हो गया फाइव ज़ीरो और इसमें और ऐड करेंगे, यानी कि साढ़े अट्ठारह एम एम हो चुका है। अब इसको लिखें कैसे, इस नीचे वाली लाइन को, ठीक है, अट्ठारह एम एम लिख लिया। अब इस लाइन को भी लिख लेते हैं। तो इसको लिखने का तरीका क्या होगा, हम इसके अंदर इसको जोड़ देते हैं, यानी कि zero point five zero M इसमें हम और जोड़ देते हैं, जैसे कि मैंने आपको यहाँ बताया था, ठीक है। इसको लिखने का तरीका क्या होता है, zero point five zero M M, और इसको मैंने यहाँ पे भी ऐड इसमें कर दिया, अट्ठारह एम एम इसको ऐड कर दिया। अब हम देखेंगे थिम्बल पे कितनी रीडिंग आ रही है। थिम्बल क्या, थिम्बल ये, इसमें कितनी रीडिंग आ रही है, तो थिम्बल पे भी रीडिंग देख लेते हैं जल्दी से। थिम्बल पे रीडिंग हमारी आ रही है, इस इस सेंटर लाइन से हमको चेक करना है। ये सेंटर लाइन है ना, इस पे देखनी है कौन सी लाइन आके जो है स्ट्रेट लाइन से मिली हुई है। ये सेंटर लाइन से कौन सी इस थिम्बल की लाइन मिली हुई है, देख रहे हैं ना, ये सेंटर लाइन से थिम्बल की कौन सी लाइन मिली हुई है, तो देख लेते हैं। देखिए यहाँ होता है तीस, ठीक है, यहाँ होता है थ्री जीरो, यहाँ होता है थ्री फाइव और यहाँ थ्री सिक्स, ठीक है, यहाँ थ्री सेवन और यहाँ थ्री एट। थ्री एट वाली लाइन जो है हमारी एकदम स्ट्रेट इससे मिली हुई है, देख रहे हैं ना आप, थ्री एट वाली लाइन है, ये थ्री नाइन वाली लाइन है, ये फोर जीरो वाली लाइन है। तो इसको हम लिखेंगे कैसे, जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसके लिखने का तरीका क्या था, zero point zero one M M, तो इसमें कितना हो रहा हमारा ज़ीरो पॉइंट थ्री एट, यानी कि थ्री एट कैसा है समझ गए ना। देखिए यहाँ हमारा thirty five, thirty six, thirty seven और थर्टी एट, ठीक है, इसको इस प्रकार से लिख लेते हैं। तो अब इसमें लिख लेते हैं यहाँ पे, इसमें इसमें अट्ठारह में इसको हम ऐड करते हैं zero point three eight M M, ठीक है, लिख सकते हैं इस प्रकार से। अब हम क्या करेंगे, इन तीनों को जोड़ देते हैं। जोड़ने के लिए क्या करेंगे, यहाँ एट, यहाँ एट, यहाँ जीरो, यहाँ पॉइंट, सॉरी, यहाँ एट और यहाँ एट, ये कितना हो गया हमारा eighteen point eight eight M M. कितना हो गया दोस्तों, eighteen point eight eight M M. ये हमारा इसका जो है नट का जो हेड है, इसका जो डाया निकल के आया है वो है eighteen point eight eight M M. ये इसका सही तरीका होता है जोड़ने का, ठीक है। आपको अब समझ में आ गया होगा, बिल्कुल मैंने आपको आसान तरीके से बताया है। आप चाहे शुरू में जब मैंने इसको पढ़ा था कि यहाँ पे 18 हो गया, ठीक है, यहाँ पे 50 हो गया, तो आप शुरू में क्या कर सकते हैं, 18.50 भी लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने एकदम आसान तरीका बताया कि आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, जो पेपर मैंने दिखाया था इसको भी हम चेक कर लेते हैं, भाई ये पेपर कितने एम एम का है, ठीक है। तो इसको पहले बंद कर लेते हैं, दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है ना उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि उसके बिना आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। देखिए मैं आपको इस पेपर की थिकनेस लेके दिखाता हूँ इस micrometer की सहायता से। तो यहाँ से टिक टिक वाला छोड़ दिया, लॉक इसका लगा लिया, ठीक है। अब इस क्या होगा, हमारी जो रीडिंग इसमें फिक्स हो गई है वो हमारी रीडिंग हिलेगी नहीं, ठीक है ना। आप क्या करते हैं, इसको हम चेक कर लेते हैं भाई इसमें कितनी हमारे जो थिकनेस कितनी एम mm की आई है। अब ना तो ये एक एम एम चला और ये ना ये आधे एम एम चला, अब ये सिर्फ चला है पॉइंटों में, और पॉइंट में कितना चला है तो दिखा देता हूँ मैं आपको यहाँ पे। ये देखिए यहाँ ज़ीरो, यहाँ पाँच और यहाँ हमारा दस है, और ये ज़ीरो नाइन वाली जो लाइन है वो एक मेन लाइन से एकदम स्ट्रेट मिली हुई है। देख लीजिए ये जो मेन लाइन है, इस ये ज़ीरो वाली लाइन जो है, ये जो मेन लाइन है और ये ज़ीरो नाइन वाली लाइन है एकदम स्ट्रेट मिली हुई है। देख लीजिए आप, आपको दिख रहा होगा दोस्तों, देखिए, ठीक है ना, ये लाइन हमारा इससे मैच कर रही है। तो यानी कि कितना चला है, इसको कैसे लिखेंगे, तो इसको लिखने का तरीका क्या बताया था मैंने आपको, इसको हम लिखेंगे zero point zero nine M M, यानी कि इसकी थिकनेस जो है, इस पेपर की थिकनेस वो है zero point zero nine M M. यानी कि अब आप जो है पॉइंट्स में भी इसको रीड करना सीख गए होंगे कि इसको पॉइंट्स में किस प्रकार से रीड करते हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों को। ठीक है दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।